नमस्कार साथियों, जिस प्रकार से siddharth pithani की गिरफ्तारी हुई है, उसके बाद केशव और नीरज नाम के दो नौकरों को बुलाया गया है, NCB ने पूछताछ के लिए बुलाया है। उसके बाद से एक बड़ी खबर और आ रही है कि मुंबई के अंदर जो दो ड्रग पैडलर थे उन्हें भी NCB ने गिरफ्तार किया है और एक का नाम है हैरिस खान। तो आइए मैं आपको इसके बारे में विस्तार से बताता हूं और ये बहुत बड़ी गिरफ्तारी है और ये सारे कड़ी एक दूसरे से जुड़ी हुई है। ये siddharth pithani और इनके नौकर और ये अब हैरिस खान, तो इस सारे लोगों एक दूसरे से कनेक्टेड हैं और इन सबका सुशांत के केस से संबंध है। NCB इसमें जांच कर रही है। तो आइए मैं आपको विस्तार से ये चीज़ें सारी बताता हूँ और चैनल को अगर आपने subscribe नहीं किया है तो आप subscribe कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पे मैं केवल और केवल सुशांत से रिलेटेड ही अपडेट्स जो भी मेरे पास आता है मैं आपके साथ शेयर करता हूं और बताता हूं। तो आइए आज की आज की वीडियो की मैं शुरुआत करता हूं। जब से ये गिरफ्तारी हुई है siddharth pithani और उनके जो दो नौकर हैं सुशांत के, नीरज और केशव कुक जो है, तो उनको NCB ने सम्मन किया। पहले siddharth pithani की गिरफ्तारी हुई और गिरफ्तारी के बाद उनको रिमांड पे लिया गया है और रिमांड NCB आपको पता ही है कि चार तारीख तक इनकी रिमांड भी बढ़ा दी गई है। उसके बाद जो नौकरों से जब पूछताछ चल रही है तो चार चार दौर का पूछताछ हो चुका है और इस पूछताछ में कई चीज़ें खुलकर के सामने आई है। और उसी कड़ी में ये जो अगली गिरफ्तारी हुई है, हैरिस खान नाम का जो ड्रग पैडलर है, जो ड्रग का व्यापार करता था, चाहे वो ड्रग सप्लाई करता है बॉलीवुड इंडस्ट्रीज में हो या बड़े बड़े पार्टियों में, और इसका जो मास्टरमाइंड है वो है परवेज खान। परवेज खान से हैरिस का ड्रग का कारोबार था और है, और इस गिरफ्तारी से NCB अब ये सारे गिरफ्तारियों को सुशांत केस से जोड़ करके इसमें कई सारे चीज़ों पे छानबीन कर रही है, सबूतों की छानबीन कर रही है, ताकि कहीं ना कहीं ये सारी चीज़ें दिखाई पड़े कि ये सारा कनेक्शन एक दूसरे से है। और इसमें अब जो बात जो निकल करके आ रही है कि जो एक नौकर को एकांत में ले जाया गया था कल, और उससे एकांत में ले जा करके उससे काफ़ी पूछताछ हुई है, बहुत सारे चीज़ों पे उससे बात हुई है, लेकिन वो कहाँ एकांत पे गया था इस चीज़ का अभी तक कोई जानकारी नहीं है, कोई खुलासा नहीं हुआ है। तो इसको लेकर के एक बहुत ही बड़ा राज खुलने वाला है, जल्दी खुलेगा कि उस नौकर को एकांत में कहाँ ले गया गया था और कहाँ उससे पूछताछ की गई थी। क्योंकि जैसा कि इस पूरी दुनिया को पता है कि सुशांत की हत्या हुई है, लेकिन अभी तक 302 का मुकदमा दर्ज नहीं हुआ है, परंतु NCB के जांच से ऐसा लगता है कि जांच का एंगल 302 ही है। कहने को तो हम कहते हैं कि NCB ड्रग एंगल है, लेकिन जांच इस प्रकार से चल रहा है जो इंटरनल बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमें भी नहीं पता है और शायद किसी को भी नहीं पता है, तो लेकिन ये जांच एक अलग दिशा में चल रही है और सुशांत की हत्या से पर्दा जरूर उठेगा, ऐसा हमारा अनुमान है। और हमारा ये पूरा मानना है कि हत्यारे जल्दी ही गिरफ्तार किए जाएंगे। सुशांत को फंसाने के लिए रिया ने जिस प्रकार से मानसिक बीमारी का पूरा खेल खेला, वो पूरी प्लानिंग के साथ रिया चक्रवर्ती ने यह सारा काम किया था और अस्पताल में गेम बनाया था। अस्पताल के अंदर ये जो मानसिक बीमारी का इन्होंने जो एक पूरा दवाइयों का सिलसिला और ये सारी चीज़ें जो आपको पता है कि उसको लेकर के ये पूरी इनकी प्लानिंग थी रिया चक्रवर्ती की। लेकिन आप देखिए, ईडी ने रिया के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग का मुकदमा दर्ज कर लिया था पहले ही। उसके बाद NCB ने भी ड्रग्स मामले में रिया चक्रवर्ती और शोविक चक्रवर्ती के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया था। ड्रग मामले में ये दोनों NCB ने गिरफ्तार भी किया और लगभग एक महीने ये जेल में भी रहे दोनों लोग। तो इससे ये साफ पता चलता है कि कानून से कोई नहीं बचेगा, कानून के हाथ बहुत लंबे होते हैं और इनकी गिरफ्तारी तय है। और ये ये जितनी भी अभी गिरफ्तारियां हो रही है और जो पूछताछ चल रहा है सब एक दूसरे से कनेक्टेड है। और देखिएगा एक न एक दिन जो रिया चक्रवर्ती है या जो भी इसमें शामिल है इस कांड में, वो सारे के सारे गिरफ्तार होंगे और सबकी जो ये जो ऐश और मौज जो सुशांत के पैसों पे किया था इन लोगों ने, वो सब कुछ सामने आने वाला है और बहुत जल्दी सामने आएगा। तो अगला कोई भी अपडेट आएगा तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। चैनल को subscribe नहीं किए तो subscribe कर लीजिए, क्योंकि आपके subscribe करने से ही हिम्मत बढ़ता है और मैं लगातार इस पे अपडेट देते रहता हूँ। जय हिंद, जय भारत।